नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल History Adda में आप सभी का स्वागत है। आज हमारा टॉपिक है प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, जिसको हम इंग्लिश में the sources of ancient Indian history भी कहते हैं। हमारा मुख्य टॉपिक है अभिलेख। अभिलेख किसको कहते हैं? अभिलेख को हम इंग्लिश में Inscription कहते हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। आपको यह जानकर बहुत खुशी होगी कि यह topic IAS, PCS, NDA, CDS, CAPF, SSC, CPO तथा यूजीसी नेट इत्यादि एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है।
तो सर्वप्रथम हम अभिलेख का शाब्दिक अर्थ देखेंगे। पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए गए पाठन सामग्री को कहते हैं। इन शॉर्ट में हम कह सकते हैं कि कोई भी पाठन सामग्री पत्थर अथवा धातु पर उसका जो हार्ड सरफेस है उसके ऊपर उत्कीर्ण करना, तो उसे हम अभिलेख कहते हैं। अब हम देखेंगे उत्कीर्ण यह शब्द का अर्थ। तो उत्कीर्ण यह शब्द का अर्थ होता है छिदा हुआ या फिर खोदकर अंकित करना, उसे हम उत्कीर्ण कहते हैं। प्राचीन काल से अभिलेख का उपयोग हो रहा है। शासक इसके द्वारा अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सके और उसका पालन कर सके। अब हम अभिलेख के बारे में पहला पॉइंट देखेंगे। प्राचीन भारत के अभिलेख ज्यादातर प्रतिमा, ताम्रपत्र, स्तंभ, दीवार, पाषाण शिलाओं पर उत्कीर्ण है। अब हमारा दूसरा पॉइंट देखेंगे कि भारत में सबसे ज्यादातर प्राचीन अभिलेख सम्राट अशोक के पाए जाते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि प्राचीन भारत के जो ज्यादातर शासक हुए हैं उनमें सबसे ज्यादा सम्राट अशोक के ही अभिलेख हमको दिखाई देते हैं, जो लगभग ईसवी सन पूर्व 300 के हैं, यानी यीशु ख्रिस्त जी के जन्म के 300 साल पहले पाए जाते हैं। डी आर भंडारकर नामक विद्वान ने केवल अभिलेखों के आधार पर ही सम्राट अशोक का इतिहास लेखन का सफल प्रयास किया है। दोस्तों, अगर डी आर भंडारकर नहीं होते तो आज हम सम्राट अशोक का इतिहास नहीं पढ़ पाते। अब हम देखेंगे कि डी आर भंडारकर ये कौन है। तो दोस्तों, देवदत्त रामकृष्ण भंडारकर ये महाराष्ट्र के इतिहास संशोधक तथा पुरातत्व शास्त्री थे। उन्होंने प्राचीन निर्माण, मुद्राशास्त्र, राजनीति का विशेष अध्ययन किया था। अब हमारा तीसरा पॉइंट देखेंगे कि सम्राट अशोक के अभिलेख मुख्यतः चार लिपियों में हमको मिलता है। वह चार लिपियां हैं अरमाइक, यूनानी, खरोष्ठी और ब्राह्मी। ब्राह्मी को हम धम्म लिपि भी कह सकते हैं। तो इन चार लिपियां में सम्राट अशोक के अभिलेख मिलते हैं। अब हमारा चौथा पॉइंट देखेंगे कि सर्वप्रथम 1837 ईस्वी में जेम्स प्रिंसेस ने ब्राह्मी लिपि में लिखित सम्राट अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। इसका मूल कारण है कि जेम्स प्रिंसेप को ब्राह्मी या धम्म लिपि का बहुत ही ज्यादा गहरा ज्ञान था। जेम्स प्रिंसेप एफआरएस एक अंग्रेजी विद्वान, प्राच्यविद और पुरातन पंथी थे।
उन्हें प्राचीन भारत की खरोष्ठी और ब्राह्मी लिपियों को समझने के लिए सबसे ज्यादा याद किया जाता है। James Prinsep East India Company के टकसाल में एक अधिकारी थे। अब पांचवा एवं सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट में हम देखेंगे कि सम्राट अशोक के अभिलेख ये मुख्यतः चार स्थलों से हमको प्राप्त होते हैं। वह चार स्थलों के नाम है उदयगोलम, निट्टूर, गुर्जरा, मास्की। इन चार स्थलों से सम्राट अशोक के अभिलेख हमको प्राप्त होते हैं और इन अभिलेखों के ऊपर देवनाप्रिय प्रियदसी यानी देवों का प्यारा सम्राट अशोक यह लिखा गया था। इन अभिलेखों के माध्यम से हम कह सकते हैं कि महान सम्राट अशोक की लोकप्रियता सामान्य जनता के दिलों में बसी थी और यह उनके अभिलेखों के माध्यम से हमको दिखाई देती है। दोस्तों, प्रशास्तिया ये शब्द का अर्थ क्या होता है? किसी व्यक्ति वस्तु की प्रशंसा करने वाले लेख को हम प्रशस्तियां कहते हैं। अशोक के बाद भी अभिलेखों की परंपरा कायम रही। अब हमें अनेक प्रशस्तियां मिलने लगी, जिनमें दरबारी कवियों अथवा लेखकों द्वारा अपने आश्रयदाताओं की प्रशंसा के शब्द मिलते हैं। इन अभिलेखों से संबंधित शासकों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इनमें प्रमुख अभिलेख के बारे में आपको बताता हूं। हाथी गुम्फा अभिलेख, जिससे खारवेल शासक की जानकारी मिलती है, तथा हाथी गुम्फा अभिलेख से खारवेल के शासन की घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण मिलता है। दूसरा है जूनागढ़ अभिलेख, जिसे गिरनार अभिलेख भी कहा जाता है। इसमें शासक रुद्रदामन की विजयों, व्यक्तित्व एवं कृतित्व का विवरण प्राप्त होता है। उसके बाद नासिक अभिलेख, जो गौतमी बलश्री रचनाकार से संबंधित है, तथा सातवाहनकालीन घटनाओं का विवरण गौतमी पुत्र शातकर्णी से संबंधित विषयों पर ध्यान केंद्रित करता है।
समुद्रगुप्त को गुप्त राजवंश का महानतम राजा माना जाता है। प्रयाग स्तंभ लेख समुद्रगुप्त शासक के विजय एवं नीतियों का पूरा विवरण करता है। ऐहोल अभिलेख जो पुलकेशिन द्वितीय शासक के संदर्भ में हर्ष एवं पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध का विवरण करता है। भीतरी स्तंभ लेख शासक स्कंदगुप्त का विवरण करता है। स्कंदगुप्त प्राचीन भारत में तीसरी से पांचवीं सदी तक शासन करने वाले गुप्त राजवंश के सातवें राजा थे। इनकी राजधानी पाटलिपुत्र थी, जो वर्तमान समय में पटना के रूप में बिहार की राजधानी है। भीतरी स्तंभ लेख स्कंदगुप्त के जीवन की अनेक महत्वपूर्ण घटनाओं का विवरण करता है। अब सबसे आखिर में मंदसौर अभिलेख के बारे में देखते हैं। मालवा नरेश यशोधर्मन, जिन्हें औलिकर वंश का कहा गया है। इस वंश के लोग पांचवी शताब्दी के मध्य में गुप्त साम्राज्य के सामंत के रूप में मालवा पर शासन कर रहे थे। मंदसौर अभिलेख में सैनिक उपलब्धियों का वर्णन किया गया है। इन शासकों और उनके अभिलेख विषय में हम और जानकारी अगले वीडियो में देखेंगे। सो थैंक यू दोस्तों, ऐसी रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल History Adda को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।